पेश है फिल्म रिव्यू नौटी गर्ल ये एक एरोटिक ट्रामा फिल्म है जो अब गुक माई शो पर हिंदी में रिलीज हो चुकी है और अब आप लोगों से अपने इस रिव्यू शेयर कर रही है यह एक राशियान प्रडाक्शन फिल्म है इसलिए यह सिर्फ OTT पर रिली आप इस फिल्म में देखेंगे के अंगलाकी अलिया की कहानी जो एक स्टूडिन है उसकी मुलाकात होती है बहत ही रिच से मर्ग मैटवी राईजाइक जो एक कंस्ट्रक्शन कंपनी का मालक है लेकिन इन दोनों की मुलाकात की शुरुआत एक प्रोजेक्ट को लेकर से होती है, जहाँ चंगल के बीच एक प्रोजेक्ट लगना है जिसका विरोध आलिया करती है, तो उसे पटाने के लिए मैट्री राइजार उसे साथ दिन की एक रुमांटिक विकेशन पर आने का नियोता देता है, तो क्या इन दोनों के बीच की कह प्यार में बदल पाएगी या नहीं, और क्या वह नया प्रोजेक्ट चंगल में शुरू होगा या नहीं, यह सब जानने के लिए आपको देखना होगा इस फिल्म को, फ्रुबस यह कहानी इस फिल्म की है और कुछ खास है भी नहीं, एक वीक रीजन है, आपको कुछ 50-50 Shades of Grey film style के erotic scenes दिखाने को मिलेगे, इस फिल्म के erotic scenes जो है, 50 Shades of Grey film के जितने steamy या seductive तो नहीं है, लेकिन फिर भी हमारी audience का काम चल जाएगा, तो अगर आपको time pass के लिए erotic film देखनी है, तो फिर आप यह film देख सकते हैं, लेकिन अगर आपको erotic scenes के साथ साथ अच्छी story औ तो फिर यह आपको disappoint करेगी, बाकी actors की performances और film का music ठीक ठाक सा है, लेकिन जो overall production quality है, फिल्म की वो अच्छी है, अगर आप दर्शक लोगों को erotic movies देखना बहुत पसंद आता है, तो फिर आप अपनी expectation ज्यादा हाइना रखते हुए, अपने time pass के लिए इस film को देखना चाहे इस कारण आप दर्शक इस से बहुत चल्द उप जाएगे और बोरिक करेगी, हमारी तरफ से एक star rating